तो यार physics की strategy ने कितनी सक्सेस तुम्हें दिलाई ये तुम्हें पता है, और इसीलिए तुम सबने कहा कि बाबा जी मैथ्स के लिए भी कुछ करिए, मैथ्स के लिए भी कुछ करिए। तो यार देखो, एकदम से मैथ्स के लिए सारा सिलेबस तो नहीं ला सकते, मगर मैथ्स के लिए वैसी ही strategy लाई जा सकती है। तो चलिए बात करते हैं अपनी strategy पे। यार मैं इस सब्जेक्ट मैथमेटिक्स का महारथी नहीं हूं, मगर मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जो कि महारथी हैं, तो मैंने सबको कॉल लगा दिया। अब तुम लोगों के इतने कमेंट्स आ रहे थे तो मैंने कहा यार कुछ ना कुछ तो अच्छा इनको देना चाहिए, ताकि जो ट्रस्ट है और जो बिलीव है उसकी वजह से इन तक सही चीज़ें जाएं। तो मैंने फ़ोन लगाया, टू बी वेरी प्रिसाइज सात दोस्तों से बात करी जो मैथमेटिक्स पढ़ाते हैं और बहुत ज्ञानी लोग हैं। तो उन लोगों ने मुझसे कहा कि यार एक काम करो, तुम ये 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 पैटर्न को फॉलो करने को सबसे कहो, और अगर वो ये करते हैं तो उनका काम हो जाएगा। तो मैंने कहा क्या ऐसा है, ऐसा क्या दिक्कत आती है? तो उन्होंने कहा यार दिक्कत आती है कि अप्रोच इन लोगों की गलत होती है, सही अप्रोच से पढ़ें और इस ऑर्डर में पढ़े तो इनको तकलीफ नहीं होगी। तो मैं आपके सामने वो ऑर्डर लेकर आ रहा हूं, मैं आपको वो दिन बताने वाला हूं, और इस पेपर में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि बाबा जी उन सब लोगों से मिलकर तीन गैस पेपर बनवाएंगे। और फाइनली आपको पता है कि जब गैस पेपर आता है तो कितना important होता है, तो वो सात लोगों के दिमाग मिलकर जब आपके तीन गैस पेपर बनाएंगे तो आपका गैस पेपर जरूर फंसेगा। वो मैं आपको दूंगा, बताऊंगा आपको डेट्स क्या है उन गैस पेपर की। तो चलिए बढ़ते हैं और देखते हैं अपनी मैथ्स की strategy क्या है। तो देखो भाई, उन्होंने ये कहा कि तुमने ना जान निकाल दी थी बच्चों की, मतलब सात दिन थे, सुबह आठ बजे से बता देते थे उनको करना क्या है, रात को दस बजे तक उनको लेकर जाते थे, ग्यारह बजे तक तुम लाइव पढ़ाते थे उनको, और उसके बाद भी कई लोग पढ़ रहे होते थे। तो थोड़ा रेस्ट तो बनता है लाइफ में, तो सबने रेस्ट किया होगा, इसलिए मैंने बीच में ये strategy वीडियो नहीं डाला। अब मैं लेकर आया हूं इस वीडियो को, और इस वीडियो में मैं आपसे ये मान रहा हूं कि ट्वेंटी फिफ्थ से आपने पढ़ना स्टार्ट किया, ट्वेंटी फिफ्थ ट्वेंटी सिक्स्थ को, क्योंकि आप ठंडे दिमाग में रहोगे तो आप वेक्टर को उठाओ। उसका रीजन ये है कि वेक्टर अपन physics में भी पढ़ते हैं, मगर हमें यह पता है कि इसके कॉन्सेप्ट में हमें कितनी दिक्कत आती है, और मतलब क्रॉस प्रोडक्ट डॉट प्रोडक्ट सिर्फ दो ही चीज़ों को हम यूज़ कर रहे होते हैं physics में, मैथ्स में तो तुम कितने सारी चीज़ों को यूज़ कर रहे होगे, कितने कॉन्सेप्ट यहाँ पर लग रहे होंगे, इसीलिए ठंडे दिमाग से इसकी प्रैक्टिस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर आता है अपना three D, so vector three D. अब अगर अपन देखें तो इसको ठंडे दिमाग से करना था, दो दिन मैंने थ्री डी को भी दे दिए यहां पर, मतलब मैं ट्वेंटी फिफ्थ से मान रहा हूं कि आपने पढ़ना स्टार्ट किया, twenty first, twenty second, twenty third, twenty fourth, चार दिन आपने रेस्ट किया है, बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं, दिमाग रेस्ट मांगता भी है इतनी रिगरस ट्रेनिंग के बाद। इसके बाद इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन और एरिया अंडर कर्व, ये मैंने आपको ये तीन दिन दिए हैं, आराम से इसकी प्रैक्टिस करो। इसकी प्रैक्टिस करने के पहले अगर कर सको तो एक चीज़ और करना, बल्कि इनफैक्ट पहले ही दिन से तुम करना स्टार्ट कर देना। ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूलाज एक बार देखना शुरू कर देना। अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, और मतलब मुझे ना बड़ा वो लगता था कि इतने सारे फॉर्मूले कैसे याद करूं, सब एक जैसे दिखने लगते थे, अल्फा बीटा गामा जैसे अपने physics में होते ना, ऐसे ही सारे के सारे दिखने लग जाते थे, कॉस साइन टेन, यहाँ पर ये, यहाँ पर डिवाइड, यहाँ पर टू, यहाँ ये, तो बड़ी दिक्कत आती थी। तो प्रैक्टिस कर लोगे काम हो जाएगा। तो इसीलिए रोज अब देखना स्टार्ट कर देना। क्यों बोल रहा हूँ ट्रिग्नोमेट्री? क्योंकि इंटीग्रेशन में और डिफरेंशियल इक्वेशंस में वहां पर लगेगा, अच्छे questions में ट्रिग्नोमेट्री का बहुत यूज होता है दोस्तों, पता होने चाहिए अपन को वो फॉर्मूलाज। दो दिन दिए मैंने डिफरेंशियल इक्वेशन को। अल्टीमेटली यहां पर आप देखोगे कि फर्स्ट को मैंने गायब कर दिया, ठीक है, क्योंकि ऑब्वियसली तुम्हारा पीई है। जब पीई की बात निकली है तो एक चीज और बताना पसंद करूंगा कि सुबह आठ बजे जरूर उठना। आठ बजे उठने का सिस्टम जो अपन ने फॉलो किया है physics में, अब उस पर वापस आ जाओ। उसके पीछे का लॉजिक भी बता देता हूं आपको। क्या होता है, हमारी बॉडी जो है ना वो यूज टू हो जाती है। आप आठ बजे उठोगे, आठ की जगह सवा आठ तक भी उठते हो आप, तो आप जब पूरी रिदम में आओगे और फुल फॉर्म में आओगे, दस के आसपास का टाइम हो जाएगा। उस टाइम पर आपकी जो एफिशिएंसी होनी चाहिए, जो माइंड का जो फ्रेशनेस होनी चाहिए, वो हाईएस्ट पीक लेवल पर होनी चाहिए। क्योंकि आप जब सात तारीख को पेपर लिखोगे तो उस दिन आप टेन थर्टी से ट्वेल्व थर्टी तक ही पेपर लिखने वाले हो, मतलब कि उस समय आपका ब्रेन सबसे ज्यादा फ्रेश होना चाहिए। और ये एक ऐसा सिस्टम है जिसको हमें फॉलो करना है, इसीलिए अभी से उसकी प्रैक्टिस करोगे तो लास्ट वाले दिन परेशान नहीं होगे। नहीं तो क्या होगा, रात रात भर पढ़ोगे, भाई सिस्टम है आपका, ये भी एक कंप्यूटर है, तो यहां पर जब जितनी इतनी सारी फाइलें खोल दोगे तो यार हीटअप हो जाएगा, हैंगओवर भी हो सकता है। हैंगओवर मतलब वो वाला हैंगओवर नहीं, दूसरा वाला हैंगओवर, और फॉर्मूलाज याद नहीं आएंगे, फिर अपन बोलेंगे बस मुंह पे रखा है फॉर्मूला, याद नहीं आ रहा। वो इसीलिए याद नहीं आ रहा, सिस्टम थक चुका है। तो सिस्टम को थकने मत दो। सुबह आठ बजे का रूटीन फॉलो करना, आठ बजे उठना, और सबसे पहले उठ के मैथ्स नहीं पीई पढ़ना। कितनी तारीख तक? एक तारीख तक, फिर जाकर अपना exam देना। अब दो दिन दिए मैंने डिफरेंशियल इक्वेशन को, उसके बाद मैंने आपसे कहा है प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी एक ऐसा टॉपिक है यार जिस टॉपिक पर मतलब मेरे ना बड़ा दुख दर्द है यार जिंदगी में। मेरे मार्क्स यहीं कटे थे, 95 आए थे मेरे 100 में से, और पांच मार्क जो लेके गया था ना वो यही ये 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 टॉपिक लेके गया था यार। और मैंने उनसे कहा कि इसको फिर शुरू में पढ़वा दो, तो उन्होंने कहा यार देखो ऐसा है कि शुरू में पढ़वा दे या एंड में पढ़वा दे। प्रोबेबिलिटी ऐसा टॉपिक है जो मतलब जितना घुसते चले जाओ, जितना घुसते चले जाओ, जिसको मज़ा आता है बहुत मज़ा आता है, नहीं तो ये नंबर लेके जाता है। तो इसको एंड में बोलो उनसे पढ़ने को, जितना पढ़ पाएँ अच्छी बात है, पूरा पढ़ ले उससे अच्छा तो कुछ हो ही नहीं सकता, मगर इसको लास्ट में ही डालो, स्टार्टिंग में मत डालो, ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत नहीं है।
अच्छा, इसके बाद जो अपनी बात हुई थी गैस पेपर वाली, तो फिफ्थ और सिक्स्थ को मैं आपको तीन गैस पेपर दे रहा हूं। इन तीन गैस पेपर को करना बहुत ज्यादा जरूरी है। फोर्थ को एक गैस पेपर आएगा, सिक्स्थ को दो गैस पेपर आएंगे, सॉल्यूशन के साथ आएंगे, लिख लिख कर बेहतरीन प्रैक्टिस करना। और सात तारीख को सुबह बस एक बार फॉर्मूलाज देख के चले जाना। सुबह आठ बजे उठना बहुत ज्यादा जरूरी है, सिस्टम बना लेना इसका, फॉर्मूला ट्रिग्नोमेट्री के हर दिन रिवाइज करना। इसके बाद भी अगर कोई डाउट हो तो बाबा जी से पूछ लेना, बाबा जी तो हमेशा तुम्हारे लिए अवेलेबल है, तुम्हें तो अब नंबर भी पता है, तो फोन लगा देना, मैं नहीं उठा पाऊंगा तो कोई और उठाएगा, बट आपकी इंफॉर्मेशन मुझ तक आ जाएगी, मेरी इंफॉर्मेशन आप तक पहुंच जाएगी। और अभी तक अगर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर लो। बाकी नीट और जे डबल ई के लिए तो आप अपडेटेड हो, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाबा जी की तरफ से जय हो।